आप देख रहे हैं ansh study guru. दोस्तों, madan mohan malviya university के बहुत सारे स्टूडेंट के एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी कर दिए गए हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट के जो एग्जामिनेशन कराए जाने वाले हैं, चाहे वो बीटेक हो चुके हैं, चाहे वो बीएससी हैं, चाहे वो एमएससी हैं, चाहे वो एमसीए हों, चाहे वो एमबीए हों, तो बहुत सारे स्टूडेंट के एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी कर दी गई है और उसमें साफ-साफ शब्दों में बताया गया है कि आपके एग्जामिनेशन किस डेट से चलेंगे। जैसे आपके अभी कोविड का भी माहौल चल रहा है, उस वजह से आपके एग्जामिनेशन स्थगित करने का भी प्लान किया जा सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि प्रतिदिन आपको शेड्यूल आपके नोटिस पे नोटिस जारी की जा रही है और उसमें बताया जा रहा है कि आपके एग्जामिनेशन किस प्रकार से कराए जाएंगे। तो जैसा कि आपको ध्यान में ये भी रखना है, कोविड के नियम का पालन करना है, जैसे सोशल डिस्टेंसिंग का हो गया और फिर मास्क लगाना और फिर हैंड सैनिटाइजर का प्रयोग करना। तो चलिए और भी डिटेल्स में देख लेते हैं जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि हमारे एग्जामिनेशन किस डेट से शुरू हैं, चाहे 17 जनवरी से शुरू हैं या फिर 14 जनवरी से शुरू हैं, और फिर किस स्टूडेंट का एग्जामिनेशन होगा, एमसीए का होगा कि एमबीए का होगा कि एमएससी का होगा कि बीटेक का होगा। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन के माध्यम से। अगर आप चैनल ansh study guru को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा और उसी के साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नोटिफिकेशन को। तो दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, लिखा है Madan Mohan Malviya University of Technology Gorakhpur, tentative schedule of minor test 2021 और 22, M Tech, MSc physics, MSc math, MSc chemistry, first year first semester. आपको बताया जा रहा है कि आपके 17 जनवरी से एग्जामिनेशन शुरू हैं। आपके मॉर्निंग टाइम में 10 बजे से आपके 12 बजे तक एग्जामिनेशन चलेंगे। उसी के बाद में आपके यहाँ सब्जेक्ट मेंशन किया गया है, आपका जो एग्जामिनेशन है वो किस जगह कराया जाएगा, वहाँ का डिपार्टमेंट नेम दिया गया है madan mohan malviya university का। और उसी के साथ में आपके फिर 18 जनवरी के एग्जामिनेशन कराए जाएंगे, उसके बारे में फुल डिटेल्स दिया गया है। जो कोर्स आपने सब्जेक्ट जो आपने चूज किया है उसके हिसाब से आपका नोटिफिकेशन जारी किया गया है। फिर उसी के बाद में आपके 19 जनवरी को कराए जाएंगे, फिर 20 जनवरी को, फिर आपके 22 जनवरी तक आपके एग्जामिनेशन होंगे। उसी के साथ में दोस्तों देखिएगा, जो स्टूडेंट एमएससी फर्स्ट ईयर में हैं, अगर उनका भी जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है वो भी जान लें, उनका एग्जामिनेशन किस डेट से कराया जाएगा। तो वो भी स्टूडेंट जाने कि उनका भी एग्जामिनेशन 17 से लेकर 21 जनवरी तक कराया जाएगा। और उसके साथ में आपको मैं बता दूं कि एमबीए फर्स्ट ईयर का जो एग्जामिनेशन है टेस्ट वो कब से कराया जाएगा, उनका भी लिस्ट यहाँ मेंशन किया गया है, वो भी आप देख सकते हैं। 17 से लेकर 24 जनवरी तक कराया जाएगा एमबीए स्टूडेंट के। यहाँ सब्जेक्ट मेंशन किया गया है और डेट मेंशन किया गया है, उसी के साथ में टाइमिंग भी मेंशन की गई है। तो अगर आपको कोई डाउट्स लगता है तो आप कमेंट के माध्यम से बताइएगा और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Notification Link भी प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहां से आप स्टेप बाय स्टेप आसानी से खुद भी देख सकते हैं। अगर कोई कन्फ्यूजन्स होता है तो आप खुद कमेंट के माध्यम से पूछ भी सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। ओके, ऑल the best साथियों, जय हिंद, जय भारत।